जय हिंद साथियों। तो Indian Airforce Agniveer Vayu में ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट जो है वो 17 अगस्त है। तो अभी तक अगर आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो फॉर्म ज़रूर अप्लाई कीजिए। देखिए ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, जिससे कि आप इसमें फॉर्म अप्लाई ज़रूर कीजिए, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन लेना बहुत ही आसान है। सबसे कम फॉर्म यहाँ पर आ रहे हैं। अभी तक कितने फॉर्म इसमें आए हैं ऑफिशियल डेटा आज की इस वीडियो में बताएंगे। देखिए इसमें फॉर्म कम क्यों आ रहे हैं, कंपटीशन इतना कम क्यों है, ये अग्निवीर की वजह से इसमें कोई जाना नहीं चाहता। देखिए अग्निवीर की वजह से आप ना डरिए, क्योंकि 50% का अप्रूवल जो है वो एयरफोर्स में मिल गया है। क्योंकि सैनिकों की बहुत ज़्यादा कमी है, तो ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द भर्ती हो और उन्हें जो है सेना की कमी की पूर्ति कर पाएँ। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों ने भी देखा होगा कि ये हर साल जो है वो दो इंटेक कंप्लीट कर रहे हैं, बिल्कुल भी डिले नहीं कर रहे हैं। एक इंटेक हो रहा है उसके बाद तुरंत दूसरे इंटेक का नोटिफिकेशन आ जा रहा है। तो आप लोग ये ना डरिए, एक बार अगर आप सेलेक्ट हो जाएंगे ना तो निश्चित ही वहाँ पर आप परमानेंट हो ही जाएंगे, क्योंकि वैसे भी सेना की कमी है। अगर ये 25% रख के 70% को बाहर कर देंगे फिर तो उन्हें और भी कमी झेलनी पड़ेगी। तो एक बार जो सेलेक्ट हो जा रहे हैं, जिन्हें ट्रेनिंग दे दी जाएगी, तो वो उन्हें परमानेंट रख ही लेंगे जब तक कि सेना की पूर्ति ना हो जाए। तो अगर आपका इसमें एक बार सिलेक्शन हो जाएगा तो आप 100% इसमें परमानेंट हो ही जाएंगे, क्योंकि वैसे भी बहुत सारे लोग छोड़ के चले जाते हैं। तो आप लोग अग्निवीर से ना डरिए, इसमें फॉर्म अप्लाई ज़रूर कीजिए। बेरोजगार होने से अच्छा ये है कि आप इसमें जॉब ले लीजिए, क्योंकि आपके लिए आने वाले समय में ये बहुत ही बेनिफिट करेगा। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि अभी तक टोटल कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं। और यहाँ पर देखिए आप अगर ट्वेल्थ पास हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल, फीमेल भी इसमें अप्लाई कर सकती हैं, मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ जो है वो साइंस से किया है, पीसीएम से किया है, तो आप एक्स ग्रुप में अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपने साइंस से नहीं किया है, आपने आर्ट से किया है, पीसीएम से नहीं किया है, देखिए फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स कंपलसरी होता है। बाकी अगर आपने कुछ और लिया है तो आप जो है वाई ग्रुप में अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल सा आप ट्वेल्थ पास रहेंगे तो आप वाई ग्रुप में अप्लाई कर पाएंगे, किंतु अगर आप साइंस से रहेंगे, पीसीएम से, तो आप जो है एक्स ग्रुप में भी अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि टोटल कितने फॉर्म अभी तक पड़े हैं। तो यहाँ पर देखिए फॉर्म के बारे में बात करें तो टोटल जो रजिस्ट्रेशन हुए हैं वो 1,18,943, ये लगभग तीन दिन पहले का है। अभी रिसेंट का यहाँ पर दो दिन पहले के बारे में बात करें तो एक लाख बासठ हज़ार तीन सौ तिरानवे रजिस्ट्रेशन हुए हैं। इतने फॉर्म नहीं पड़े हैं, इतने रजिस्ट्रेशन हुए हैं। इसमें अभी जो है कोई फीस पेमेंट नहीं करेगा। तो इतना यहाँ पर आप मान सकते हैं कि लगभग मैक्सिमम जो फॉर्म जाएंगे इसमें दो लाख फॉर्म जाएंगे। और फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा होगा कि एक सीआरपीएफ एचएससीएम की वैकेंसी आई थी, उसमें केवल 1400 पोस्ट था, उसकी वैकेंसी का अभी तक कुछ पता भी नहीं है, उसमें लगभग 30 लाख फॉर्म आए थे। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि इसमें कितना कम कंपटीशन है, इतने कम फॉर्म कहीं भी नहीं आते। एक ट्रेड्समैन की भर्ती हो गई, उसमें भी सबसे ज़्यादा फॉर्म आते हैं, लगभग 10 लाख फॉर्म आ ही जाते हैं।
इसमें आप दो से ढाई लाख फॉर्म मान के चलिए, इससे ज़्यादा नहीं आएंगे और बहुत सारे लोग इसका एग्जाम छोड़ देते हैं। तो इसमें कंपटीशन सबसे आसान है। और देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मैं तो नॉन टेक्निकल तैयारी कर रहा हूँ, जैसे कोई एसएससी की तैयारी कर रहा है या फिर कोई आरआरबी रेलवे की तैयारी कर रहा है, तो यहाँ पर वो कहते हैं मैं अर्थमेटिक पढ़ रहा हूँ, मैं इसकी तैयारी कैसे कर सकता हूँ। तो देखिए एक्स ग्रुप में जो है वो टेक्निकल मैथ पूछा जाता है। अगर आप इन सब की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो नॉन टेक्निकल जो है आप वाई ग्रुप में जाइए। वाई ग्रुप में वही अर्थमेटिक पूछा जाता है, वही जीएस पूछा जाता है, वही रीजनिंग पूछा जाता है। तो आप वाई ग्रुप में सिलेक्शन लीजिए, वहाँ भी सबसे कम कॉम्पिटिशन है। इसमें सिलेक्शन लेना बहुत आसान है, तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि पिछला कट ऑफ कितना गया था, कितना आसान इसमें सिलेक्शन है। उससे पहले अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है।
ये book science and other than science अर्थात X group and Y group दोनों के लिए फुल डेडिकेटेड है और जो भी आपके एग्जाम में सिलेबस पूछा जाएगा तो संपूर्ण सिलेबस इस बुक में कवर किया गया है। इसमें जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं तो उन सारे क्वेश्चन का कलेक्शन इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस बुक के जरिए आप निश्चित ही अपनी सफलता को श्योर कर पाएंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन और जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, जो भी आपके एग्जाम में आने के चांसेस है, तो उन सारे क्वेश्चन को इसमें कलेक्ट किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, इसके जरिए आप निश्चित ही अपनी सफलता को श्योर कर पाएंगे। और फ्रेंड्स इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसके जरिए आप अपनी तैयारी को और भी बूस्ट कर सकते हैं। तो बुक एंड प्रैक्टिस के जरिए आप अपनी सफलता को निश्चित कर सकते हैं। दोनों को बाई कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये पिछला कट ऑफ है। देखिए यहाँ पर जो है 22 नंबर जो कट ऑफ गया था वो 70 में से गया था। 22 नंबर एक्स ग्रुप का कट ऑफ गया था 70 में से। तो अगर आप इसका परसेंटेज निकालेंगे तो ये लगभग 31% बैठता है। मान लीजिए आप टोटल बत्तीस परसेंट, बत्तीस परसेंट पर फाइनल सिलेक्शन हो गया था। और एसएससी का कोई एग्जाम देने जाएंगे तो मिनिमम 33% पासिंग परसेंटेज होता है और यहाँ पर 32 परसेंटेज पर फाइनल सिलेक्शन हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कितना कम कंपटीशन है। और वाई ग्रुप के बारे में बात करें तो इसमें 33 गया था 50 में से। और इसके सिलेबस के बारे में मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। देखिए वाई ग्रुप में जो पूछा जाता है 50 क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए 33 कट ऑफ गया था, आप इसे पूरा कीजिए। और English में अगर आप 10 नंबर भी कर लेते हैं, अगर आप 8 भी कर लेते हैं, मिनिमम पासिंग मार्क 8 होता है, इतना कर लेते हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि अगर आप इसमें 25 करते हैं, इसमें 8 करते हैं तो भी आपका हो जाएगा सिलेक्शन। तो यहाँ पर सिलेक्शन लेना आसान है, आप इसकी तैयारी कीजिए। यहाँ पर वाई ग्रुप में अगर आप अप्लाई करते हैं तो जीएस आप पढ़ लीजिए और रीजनिंग पढ़ लीजिए, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। एक्स ग्रुप के बारे में बात करें तो इसमें जो है फिजिक्स आता है, मैथमेटिक्स आता है, ये यहाँ पर टेक्निकल आते हैं। जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा था वही फिजिक्स एंड मैथ इसमें भी आता है, किंतु बाईस से कट ऑफ इस बार गया, कट ऑफ इसमें कम जाता है। तो इस तरीके से आप इसकी तैयारी कर सकते हैं, बहुत ही कम कंपटीशन होता है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड है तो फॉर्म ज़रूर फिल कीजिए, क्योंकि बेरोजगारी से अच्छा है कि आप इसमें सिलेक्शन ले लें। चलिए बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा, फॉर्म अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।